रावन अपने समय का सबसे बड़ा विद्वान था जो की राजनीती और साशनकाल में माहिर था रामायन में बताया गया है कि जब श्री राम के वार के बाद रावन अपनी मौत के करीब था और अपनी आखरी सासे ले रहा था तब श्री राम ने लक्षमन को रावन के पास बैटने को कहा ताकि वो रावन से राजपार चलाने के लिए साशन ग्यान और कूटनीतियों का वो ग्यान दे सके जो उन्हें रावन जैसा सर्व ग्यानी ही दे सकता था लक्षमन अपने बड़े भाई की बात मानते हुए रावन के पास कह और उनके सर के पास खड़े हो गए लेकिन रावन कुछ नहीं बोले तब श्री राम ने लक्षमन को रावन के पैरों की और खड़े रहने को काँ क्योंकि जब भी हमें किसी से ग्यान लेना हो तो हमारा स अथान उनके पैरों में होना चाहिए ये सुनने के बाद लक्षमन रावन के पास कह और इस बार उनके पैरों के पास खड़े हो गए फिर आखिरकार रावन ने लक्षमन को जिन्दगी में सफलता के तीन रहसे बताए सबसे पहली बात जो दावन ने लक्षमन को बताई वो ये थी कि शुब कार्य जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी कर लेना चाहिए और अशुब कार्य को जितना हो सके उतना टाल देना चाहिए इससे ना ही हम खुद को बलकि अपनों को भी नुक्सान होने से बचा सकते है जावन ने लक्ष्मन से कहा कि मैं श्री राम को पैचान नहीं सका और उनकी शरण में आने के शुब काम में देरी करता रहा और उन से लड़ने जैसा अशुब काम करता रहा जिससे मेरा ये हाल हो, अपने इस पाठ को रावण ने शुभस सय श्री गम कहकर पूरा किया दूसरा पाठ जो रावण ने लक्षमन को दिया, वो था कि कभी भी अपनी प्रतिद्वन्दी को कमजोर मत समझना कभी भी नहीं रावन ने कहा कि मैंने श्री राम और उनकी वानर सेना को कमजोर समझने की भूल की यहां तक कि ब्रह्मा से अमर्ता का वर्दान मांगते वक्त मैंने ही उनसे कहा कि मानव और वानरों के इलावा कोई मेरा वद्ध ना कर सके क्योंकि इन दोनों को ही मैं मामूली और कमजोर समझता था जो कि मेरी बहुत बड़ी भूल थी और इसका परिणाम तुम्हारे साथ में तीसरा और रावन का आखरी पार्ट ये था कि कभी भी अपने लाइफ के सीक्रेट यानि कि अपनी जिन्देगी के रास किसी को भी नहीं बताने चाहिए किसी को भी नहीं रावन ने कहा कि मेरी सबसे बड़ी भूल थी कि मेरी नाभी में अमरित होने का रास मैंने मेरे भाई विवेशों को बताया जो कि मेरे अंट का खारण बना इसलिए चाहे कोई कितना भी प्रिये हो अपने जिन्देगी के रास किसी को भी मत बताना रावन ने कहा कि उसको ये जिन्देगी के सीख ये ग्यान अपने जीवन के करवे अनुभवों से मिला है जो कि वो लक्ष्वन को दे रहा है और इसी के साथ रावण ने अपनी आखरी सास ली और राम नाम लेके प्राण द्याती है रामायन भले ही सत्य की असत्य पर विजय की एक गाथा हो लेकिन आज भी उनका हर एक पात्र हमें जिन्देगी की कोई ना कोई सीख देता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और हमें नीचे कॉमेंट्स हो बताएए